दिस्मिल्लारमानी रहीम असलालेकूम विवस तो सभी विवस कैसे हैं उम्मीद है कि आप सब अच्चे होंगे अलहम देला मैं भी एच्ची हूं तो विवस देखिए आज हम आपके साथ शेयर करेंगे बकरे के दिल की रेसिपी और बहुत ही ये मज़े का लगता है खाने में तो चली स्टार्ट करते हैं साथ रही है तो ये हमने आधा किलो ले लिया है दिल ही और इसको अच्छी तरह से धो करके साफ करके और चोटी चोटी बोटी में काट लिया है क्योंकि ये थोड़ा सा हाड होता है तो अकर बड़ी बोटी रहती है तो देर में कलती है और इसमे मेरिनेट करने से यह बहुत अच्छा बनता है और यह हमने ले लिया है पपीता चार से पाच टेबिल स्पून यह ग्रेटर हमने ले लिया है आप पीस के भी डाल सकते हैं और पपीता जरूर डालें जैसे कि यह बहुत सॉफ्ट रहेगा मेडियम साइस की एक प्यास है जो कि अमलेट कट कटी हुई है और यह चार से पाच हरी मिर्चे है पपीता जब भी ले चोटे साइस का ले और इसको जब पीस है तो चिलका समेथ पीस है और यह ग्रेट भी कर रहे हैं तो चिलका समेथ और यह हमने ले लिया है टू टेबिल स् तोज का रसम ढालतेंगे इसमें एक neo it्योकी लॉज श्पाइसे धिए 1 टेबिल शपून यह लाल पर हर और हाफ टेबिल ऐस्पून यह हलदी पाऊटर involved रें और वन टेबिल शपून दन्या पाऊटर सारी चीज़ें इसमें डाल देंगे तो ये वन टीस्पून हम गरम मसाला पाउडर हमने ले लिया है जिसमें की काली मिर्च भी है और जितना भी कुछ बूद का मसाला होता है ये सब कुछ इसमें है और ये बीना जीरे वाला गरम अदो पाहर रखेंगे क्योंकि गर्मी बहुत जादा है तो बस 10-15 मिनिट हम बाहर रखेंगे फिर हम इसको एक से दो घंटे के लिए फ्रीज में रख देंगे मैरिनेट हो जागा और अगर आपको सुबा बनाना है तो आप रात में मैरिनेट करके फ्रीज में रख दें सुबा बनाए बहुत अच्छा सा मसालू का टेस्ट यह दिल के यंदर चला जाता है मौरी हैं थिर नहीं ले लिया है कुकर और इसमें डाल दिया है तो हमने two लाज़न को बाल तude काई स Gir Chili नहीं तो अच्छे तरह से गरम कर लिया था उसके बाद एक चोटी सी मीडियम साइस की प्यास को हम गोल्डेन फ्राई कर लेंगे और ये देखिए ये अब दो गंटा हो चुका है अच्छी तरह से मैरिनेट हो चुका है दिल तो हम सारा दिल अब इसमें डाल देंगे और इसको अच्छी तरह से हमें भुनाई कर लेनी है ध्यान रहे कि गोश्की बुनाई अच्छी तरह से करें जब गोश्की बुनाई अच्छी तरह से करेंगे तो ये मज़े का बनता है और इसमें जो गोश्की इसमेल होती है वो बिल्कुल भी नहीं रहती है क्योंग गोश्की इसमेल रहती है तो खाना नजे का नहीं लगता है और हमेशा मीडियम फ्लेम पे ही खाना बनाए जिससे कि खाने का टेस्ट भी अच्छा हो जाता है और अंदर तक के सारे मसाले चले जाते हैं टेस्ट बहुत अच्छा होता है तो देखिए ये बुन चुका है अब हमने इसमें डाल दिया है पानी पानी हम इतना लेंगे कि जिसमें ये दिल गल जाए और अब हम लगा देंगे कुकर का ढकर एक सीटी आने देंगे और उसके बाद 15-20 मिनट इसको गलने देते हैं तो देखिए ये गल चुका है धकन हमने खोल लिया है और देखिए हमने आपको तोड़के भी दिखाया है तो ये गल गया है अच्छी तरह से और प्लीज वीडियो देखने के साथ से जिसकिसी ने भी एमको लाइक शेयर और सब्स्राइब में करा है प्लीज लाइक शेयर और सब्सक्राइब कर दीचे और बिल आकन को प्रेस जरूर करिए ताकि मेरी सारी रेसिपी आप लोग असानी से देख सकें तो देखिए ये एकदम रेडी हो गया है और बहुत ही मज़े का बनाता बहुत ही अच्छा खुश्बू आ रही थी अगर अच्छी लगी है तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब करिएगा और बिल आकन को प्रेस करना बिल्कुल भी ना बहुत ही तो आज की रेसिपी आप लोगों कैसी लगी वीवर्स कमेंट में जरूर बताइएगा अगर अच्छी लगी है तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब करिएगा और बिल आकन को प्रेस करना बिल्कुल भी ना बूले बिल आकन को प्रेस करेंगे तो मेरी सारी रेसिपी आप लोग बहुत ही असानी से देख सकती है तो चलिए फिर मिलते हैं अगले एक बहुत ही मज़िदार सी रेसिपी और लोग जब तक के लिए लाफीज